Hello friends, welcome back to my channel art of body और मैं हूं Anil Saini. अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले उसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबाना बिल्कुल मत भूलिए। उससे ये फ़ायदा होगा इन फ्यूचर में अगर कोई भी वीडियो बनाऊंगा वो आप तक पहुंच जाएगी। और साथ ही साथ मुझे इंस्टाग्राम पे जरूर फॉलो कर लीजिए, आर्ट ऑफ बॉडी AB के नाम पे अकाउंट है, जाइए वहाँ पे फॉलो कर लीजिए। तो गाइस सबसे पहले तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा, मैं आपको कोई भी स्टीरॉयड ड्रग यूज़ करने को नहीं कहता, because इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट है जो हमारी हेल्थ के लिए अच्छे नहीं होते हैं। अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो किसी डॉक्टर की सलाह से करें और उससे आपको ज़्यादा अच्छे बेनिफिट मिल सकते हैं और आप उसके साइड इफेक्ट से बच सकते हैं। तो जो आज का मेरा टॉपिक है वो trenbolone स्टीरॉयड ड्रग के ऊपर है, जो बहुत ही ज़्यादा यूज़ की जाती है bodybuilding में। ज़्यादातर इसे एक्टर्स, fitnessmodel और बॉडी बिल्डर यूज़ करते हैं अपने मसल को लीन दिखाने के लिए और अपनी बॉडी को रिप्ड दिखाने के लिए। trenbolone जो डेरिवेटिव है नैंड्रोलोन के, जिसे हम डेका कहते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारी बॉडी में सिर्फ मसल मास ही गेन करता है और फैट को रिड्यूस करता है। और ये बनाया गया था एनिमल्स के लिए, जिससे कि जानवरों का जो साइज है वो अच्छी तरह गेन हो सके। बट नो डेज इसे हम यूज़ कर रहे हैं और बॉडी बिल्डर्स यूज़ कर रहे हैं इसे अपने मसल मास को गेन करने के लिए। ज़्यादातर इसे यूज़ किया जाता है कॉम्पिटिशन के पहले, जिससे कि हम अपनी बॉडी में कटिंग ला सकें और अपनी स्ट्रेंथ को बढ़ा सकें। तो फ्रेंड्स अब मैं आपको इसके uses, benefits, side effect, doses, cycle और इसकी PCT के बारे में बताऊंगा। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले तो मैं बात करूंगा इसके यूजेस के बारे में, जो bodybuilding में किस पर्पज़ के लिए यूज होता है। गाइस ये हमारी बॉडी में कटिंग लाने के लिए होता है, हमारी बॉडी की स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए होता है और हमारे मसल को रिप्ड दिखाने के लिए इसका ज़्यादातर यूज़ किया जाता है bodybuilding में। सो गाइस अब मैं बात करूंगा इसके बेनिफिट के बारे में, आपको कौन कौन से बेनिफिट मिलने वाले हैं। सबसे पहले तो ये आपकी बॉडी में protein सिंथेसिस को बढ़ा देगा, जिसकी वजह से आपके जो मसल्स है वो ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ कर पाएंगे और उसकी रिकवरी बहुत ही फास्ट हो जाएगी। सेकंड, ये आपकी बॉडी में RBC बढ़ा देगा, जिसे हम रेड ब्लड सेल कहते हैं, जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन कैरी कर पाओगे। थर्ड, ये आपकी बॉडी में नाइट्रोजन लेवल को इंक्रीज करेगा, जिससे आप लंबे टाइम तक वर्कआउट कर सकते हैं बिना थके हुए। फोर्थ, ये आपकी बॉडी में वैस्कुलरिटी बढ़ा देगा, जिसकी वजह से आप बहुत ही लीन दिखोगे। फिफ्थ, ये आपकी बॉडी में फैट रिड्यूस करेगा। और सिक्स्थ, ये आपकी बॉडी में पेन और फटीग को रिलीफ करेगा, जिसकी वजह से आप थके हुए महसूस नहीं कर सकते। तो गाइस ये थे इसके फ़ायदे। तो गाइस इसके नुकसान भी है जो आपको ज़रूर मिलेंगे। तो गाइस अब मैं बात करने वाला हूँ इसके साइड इफेक्ट के बारे में, आपको कौन कौन से साइड इफेक्ट मिलने वाले हैं। तो गाइस अगर आप स्टीरॉयड यूज़ करें आपको इसके साइड इफेक्ट जरूर मिलेंगे, जो बहुत ही कॉमन है। तो गाइस इसे बहुत ही सोच समझ के यूज़ कीजिए, अगर यूज़ कर रहे हैं तो डॉक्टर की सलाह से कीजिए। तो गाइस साइड इफेक्ट की बात चल रही है तो मैं आपको इसके साइड इफेक्ट बताता हूँ। आपको हेयर लॉस की प्रॉब्लम हो सकती है, ऑयली स्किन, जिसके वजह से आपकी जो स्किन है वो ऑयली दिखेगी, आपको पसीना बहुत ही ज़्यादा आएगा। हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम रह सकती है और आपको गाइनो की प्रॉब्लम भी आ सकती है, जिसकी आपकी चेस्ट बहुत ही बद्दी दिखेगी, आपकी हार्ट बीट फास्ट हो सकती है और आपको हेडेक की प्रॉब्लम भी रहेगी। तो गाइस इसके बहुत सारे नुकसान हैं, तो प्लीज़ सोच समझ के इसे यूज़ कीजिए। सो गाइस अब मैं आपको इसकी डोजेस के बारे में बताऊंगा, आपको इसकी डोज किस हिसाब से लेनी है। तो गाइस शुरू शुरू में अगर आप इसे स्टार्ट कर रहे हैं, अगर आप बिगनर्स हैं तो आपको इसकी डोज बहुत ही सोच समझ के लेनी है और पहले इसे चेक करना कि आपकी बॉडी पे सूट करता भी है या नहीं। तो गाइस जो बिगनर्स है वो इसकी डोज रखेंगे 25 mg every other day, means कि एक दिन छोड़ के आपको इसकी डोज रखनी है। इंटरमीडिएट जो इसकी डोज रखेंगे 50 mg every other day, means कि उनको भी एक दिन छोड़ के इसकी डोज रखनी है। और जो एडवांस हो चुके हैं वो इसकी डोज रखेंगे 100 mg every other day, means कि उनको भी एक दिन छोड़ के इसकी डोज रखनी है। सो गाइस ये थी इसकी डोजेज। तो अब मैं बात करूंगा इसके cycle के बारे में, आपको इसका cycle किस हिसाब से चलाना है। तो गाइस जो इसका cycle है वो आपको 7 से 8 वीक तक ही चलाना है, ज़्यादा लॉन्ग टर्म तक नहीं चलाना, बल्कि शॉर्ट टर्म ही चलाना है, because ये स्टीरॉयड है, इससे आपको कई सारी प्रॉब्लम आ सकती है। अगर आपको कोई भी बीच में प्रॉब्लम आए तो आप डॉक्टर के साथ जरूर कंसल्ट कीजिए। सो गाइस 7 से 8 वीक तक ही इसका cycle चलाना है। जो एडवांस हो चुके हैं वो इसका cycle 10 वीक तक चलाते हैं, बट अगर आप बिगनर्स हैं आपको इसका cycle शॉर्ट टर्म में ही चलाना है। तो गाइस cycle की बात हो गई है ख़त्म, आपने पूरा cycle कंप्लीट कर लिया तो उसके बाद आपको PCT जरूर करनी है, जिसे हम पोस्ट cycle थेरेपी कहते हैं। तो गाइस PCT करनी बहुत ही ज़रूरी है, जिसके कारण हमारे जो नेचुरल हार्मोन्स है वो बंद कर देते हैं अपनी प्रोडक्शन, जिसे हमें दोबारा से रीस्टार्ट करने के लिए मदद लेनी होती है PCT की, जिसमें कुछ मेडिसिन और इंजेक्शन आ जाते हैं। सो गाइस उन्हीं मेडिसिन और इंजेक्शन के ऊपर मैं अब बात करूँगा। तो गाइस PCT का cycle स्टार्ट करेंगे तीसरे दिन से या फिर एक वीक के बाद। तो गाइस उसमें आपको इंजेक्शन यूज़ करना है 1 से 10 दिन तक HCG injection आपको यूज़ करना है, उसकी डोज रखनी है आपको 500 से 1000 IU तक, जो आपको ईच डे यूज़ करना है, कि हर रोज़ आपको उसको यूज़ करना है। Then उसके बाद आपको कोई भी एक मेडिसिन चूज़ कर लेना है, क्लोमिड और नोल्वाडेक्स, इन दोनों में से कोई भी एक मेडिसिन आपको चूज़ करनी है। तो गाइस अगर आप 1 से 2 वीक तक क्लोमिड ले रहे हैं उसकी डोज आपको 150 mg रखनी है, और अगर आप नोल्वाडेक्स ले रहे हैं उसकी डोज आपको 40 mg रखनी है। सो गाइस तीसरे से चौथे वीक तक अगर आप क्लोमिड ले रहे हैं उसकी डोज आपको 100 mg कर देनी है, और अगर आप नोल्वाडेक्स ले रहे हैं उसकी डोज आपको 20 mg कर देनी है। तो गाइस फिफ्थ वीक आपका ऑप्शनल है, अगर आप इसे करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी साइड इफेक्ट दिखाई दे रहा है तो गाइस तो ही इसे करिए। वैसे 4 वीक इसके बहुत होते हैं, मतलब काफ़ी हैं। तो गाइस फिफ्थ वीक अगर आप क्लोमिड ले रहे हैं उसकी डोज आपको 50 mg रखनी है, और अगर आप नोल्वाडेक्स ले रहे हैं उसकी डोज आपको 10 mg कर देनी है। तो गाइस ये थी इसकी फुल इंफॉर्मेशन about PCT की।
तो गाइस ये थी trenbolone के ऊपर फुली इन्फॉर्मेशन वीडियो। मैंने आपको सब कुछ बता दिया है trenbolone के ऊपर, आपको यूजेज, साइड इफेक्ट सब कुछ, मीन्स कि आपको सब कुछ इसके बारे में बता दिया है। अगर आप इसे यूज़ कर रहे हैं तो कर सकते हैं, अगर कर भी रहे हैं तो बहुत ही ध्यान से करिए, डॉक्टर की कंसल्ट से करिए। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करना, कमेंट करना और शेयर जरूर कर देना। अगर आपको किसी भी तरह के fitness tips, diet plan, workout schedule के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे पर्सनली कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। Thank you guys, मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।